आज के tutorial में हम देखेंगे Contrast Element Selection होता क्या है। ओके, तो आ, सबसे पहले ये देखेंगे कंट्रास्ट कलर। ओके, ये समझ लो कंट्रास्ट, ये जो ओपन हुआ है इसी पे, ये आपको पता है कंट्रास्ट कलर क्या है। ये सियान है, इसकी कंट्रास्ट कलर रेड, इसका हम ऑपोजिट में लेंगे, बड़ा जहाँ पे सियान लिया एंड नीचे रेड, वैसे ऐसे हर कलर का कंट्रास्ट है। जैसे कि ये मेजेंटा हुआ, उसका कंट्रास्ट ग्रीन, अब यहाँ पे ग्रीन का कंट्रास्ट मेजेंटा ऐसे लिया है, यहाँ पे ब्लू का कंट्रास्ट येलो, यहाँ पे येलो का कंट्रास्ट ब्लू। तो ये एक बेसिक है, ये आप सबको पता है। ओके, फिर भी एक बेसिक के लिए ये फाइल समझाया। अभी इसको मैंने क्लोज किया। अभी नेक्स्ट देखेंगे फैमिली कलर। फैमिली कलर आपको पता है, ये समझ लो पिंक है, ये पिंक का ही लाइट डार्क मीडियम ये सारा फैमिली टोन है। हम जब भी एक ही कलर का आ, उसी का फैमिली टोन लेके काम करेंगे उसको हम बोलते हैं फैमिली टोन। ओके, अब इसको क्लोज करता हूँ। अभी ऑपोजिट कलर, ये आपको सबको पता है कि ये व्हील सबके पास होगा ही या फिर सबका माइंड में रहेगा ही, और रहना भी ज़रूरी है कि समझ लो ये वैसे समझ लो हर कलर का अपोजिट कलर। अभी सपोज़ कहीं भी ये ये एलिमेंट ये कलर आपने कहीं यूज़ किया, उसको ऊपर ग्राउंड में यूज़ किया सपोज़, इसके अपोजिट कलर, इस कलर के एलिमेंट आपको डिज़ाइन में यूज़ करना चाहिए। इसमें हर एक के अगर ये यूज़ किया तो उसका अपोजिट में ये यूज़ करना चाहिए, अगर आपने रेड यूज़ किया उसका अपोजिट कलर सियान हो गया, सियान में ब्लू। तो इस व्हील को फॉलो करना पड़ेगा। मतलब अगर समझ लो इसका अगर ग्राउंड लिया तो इस कलर के एलिमेंट पे लेना पड़ेगा, या फिर इसका ग्राउंड लिया इसके एलिमेंट पे लेना पड़ेगा। वैसे तो लेंगे तो उसका क्या परफेक्टली फ्लो आएगा। ठीक है, ये हो गया कलर का। ठीक है, अभी इस फाइल को भी मैं क्लोज करता हूँ। अब इसी को हम डिज़ाइन में कैसे अप्लाई करें कंट्रास्ट। ठीक है, मेरे लिए कंट्रास्ट डिज़ाइन बोलने का मतलब है, अभी जस्ट मैं एक्सप्लेन करता हूँ, आपको समझ आ जाएगा अपने आप। चलिए tutorial पे चलते हैं। यस फ्रेंड्स, यहाँ पे एक फाइल ओपन है। ठीक है, अब इसका साइज है थ्री बाई थ्री। ठीक है, मैंने इसको क्या किया, थ्री पॉइंट वन किया, three point one by three point one size दे दिया कैनवास, इसको ओके दे दिया। ओके, अब मैंने क्या किया, इसको एडिट में जाके पैटर्न फिल किया, डिफाइन पैटर्न, तो ये पैटर्न पे आ गया, तो मैंने इसको सेव कर दिया। ठीक है, अब मैंने क्या किया, इसको बंद किया, इसके नीचे पैटर्न फिल किया। ठीक है, पैटर्न फिल किया, फिर मैं इमेज में कैनवास साइज पे गया, यहाँ जाके परसेंटेज पे जाके समझ लो उसको नौ बार बिटाना है, यानी दोनों से नाइन नाइन परसेंटेज। ओके, अब देखो ये अभी एक नॉर्मल डिज़ाइन हो गया। तो अभी यहाँ पे कंट्रास्ट कैसे अप्लाई होता है मैं बताता हूँ। ये अभी इतना हो गया। अभी यहाँ पे जो हमने पहले जो करके रखा था वो इस एलिमेंट को ऐसे अलग से रखा हुआ था। इस एलिमेंट को मैं क्या करूँगा, जहाँ भी है उसको ऐसे बिटाऊँगा और इसको कंट्रोल टी करके उसको थोड़ा सा बड़ा करके दूसरे के साथ बिटाऊंगा। अब देखिए दोस्त, ये हो गया कंट्रास्ट, यानी एक ही एलिमेंट। अभी इसको मैं दूसरा जहाँ रखता हूँ, सपोज यहाँ रखता हूँ, यहाँ रखे इसको और बड़ा कर देता हूँ, यानी नीचे तक कनेक्ट। ओके, ये हो गया। अभी इसको यहाँ लिया, यहाँ लेके ऐसे फिर से कंट्रोल टी करके उसी के हिसाब से ऐसे कर दिया, कंट्रोल टी करके ऐसे कर दिया और ऐसे। अब देखिए दोस्त, ये जो तीन है, हम सेम एलिमेंट देखिए, अब सेम एलिमेंट कैसे दिख रहा है। पहले अभी समझ लो फॉर एन एग्जांपल मैं इसको बंद करता हूँ अभी के लिए। ये देखिए पहले ऐसे था डिज़ाइन, ओके ओके लग रहा है, ओके डिज़ाइन, लेकिन उसी एलिमेंट को हम उससे थोड़ा बड़ा डाल दिया तो वो कंट्रास्ट हो गया, समझिए। तो अब देखिए, तो अभी आप देखोगे तो सीधा नज़र इसी पे जाएगा, सीधा नज़र जो हमने बनाया हुआ इसी चीज़ पे जाएगा, ना कि छोटे पे जाएगा। इसको कहते हैं कंट्रास्ट। तो जो भी एलिमेंट आप बनाते हो उसी एलिमेंट को एक दो बड़ा साइज करके बीच में रख देंगे तो उसको हो गया कंट्रास्ट सिलेक्शन। इसको मैं अभी एक और तरीका है इस तरह के डिज़ाइन बनाते वक्त, कलर इस पे जाना है, कलर लुकअप पे जाना है, इधर जाके मून लाइट ऐसे देने से क्या हो जाता है कि मतलब ये एक नाइट लुक आ जाता है, मून लाइट या फिर उसमें जो भी कलर्स ठीक लगे आपको। इसमें बहुत सारा ऑप्शन है, मैं ज़्यादा करके लोग यूज़ करते हैं मून लाइट। इससे क्या हो जाता है कि एक इसको नाइट लुक आ जाता है, देन एक कंट्रास्ट लगने लग जाता है अपने आप पे। फिर इसको ऊपर आप कलर करके जैसे भी करना है कर दोगे तो अपने आप में कंट्रास्ट लुक आ जाएगा। ओके, ये डिज़ाइन का होगा। इसका मैं एक, एक और इसी को मैं कलर का थियरी में आपको समझाता हूँ। समझ लो, इससे पहले मैंने कंट्रास्ट कलर रखा था, यही थियरी मैंने आपको स्टार्टिंग में समझाया था। अब फिर से उसी चीज़ को समझाता हूँ। देखिए सपोज़ ये जो एलिमेंट है, ये हमने डिज़ाइन अभी डाला, उसी डिज़ाइन में मैं कलर डालता हूँ। सपोज़ ये रेड कलर का एग्जाम्पल बताता हूँ। यहाँ पे रेड कलर डाला तो ये ऐसे रेड कलर हो गया। ओके, अब red colour in the sense समझ लो मैं ऐसे बताता हूँ आपको।
पहले ये वाइट सेलेक्ट कर देता हूँ, कलर रेंज वाइट सेलेक्ट किया, इसको इन्वर्ट किया, इन्वर्ट करके ऊपर से ओके, तो समझ लो रेड कलर फिल किया। अब ये जो है तीन एलिमेंट है, इसको सेलेक्ट करता हूँ, इसी के जहाँ पे मैं सियाह फिल कर देता हूँ। देखो दोस्तों समझ आ गया जो स्टार्टिंग में समझाया था, यानी रेड और सियान कंट्रास्ट कलर है। इसके बाद इसको सियान को रेड कर दो और रेड का सियान कर दो। देखिए दोस्त कॉन्ट्रास्ट में एकदम परफेक्ट बैठ जाएगा। तो हमेशा इसी कलर का थियरी है, तो हम जैसा वो डिज़ाइन में भी अप्लाई कर सकते हैं। या इसका भी कलर चेंज किया आपको समझने के लिए। अब ये देखिए तो परफेक्ट कॉन्ट्रास्ट है। तो यही होता है कॉन्ट्रास्ट कलर का। आई होप आपको एकदम से समझ आया होगा, कोई कन्फ्यूज़न नहीं है किस तरह से कॉन्ट्रास्ट एलिमेंट बनाना है वैसे। तो समझ लो ये ऐसा है। तो मैं इसका ऐसे होने के बाद डिज़ाइन फाइनलाइजेशन में कुछ टिप्स देना चाहूँगा। इसको पहले ह्यू लिया, क्लिपिंग मास्क दिया, इसको थोड़ा सा लाइटन कर दिया ग्राउंड को, यानी ओरिजिनल से हल्का सा लाइट करने से क्या ये और उठ जाता है, तो एक परफेक्टली डिज़ाइन लगने दिखने लग जाता है। और इस पे जाके डबल क्लिक करके ड्रॉप शेडो, ड्रॉप शेडो क्या होता है, ये देने से डिज़ाइन के हल्का से एक थ्री डी लुक आ जाता है कोई भी डिज़ाइन में। तो हमेशा से मैं प्रेफर करूँगा कि ड्रॉप शेडो के साथ ही जाने दो, इसको लुक ही अलग आता है। तो ये उड़ जाता है। फिर उसके बाद क्या करना है, हल्का सा एक्सप्लोसर ले लो, हल्का सा उसको एडजस्ट कर लो, क्योंकि ये छोटा छोटा एडजस्टमेंट बहुत फ़र्क पड़ता है डिज़ाइन में, प्रेजेंटेशन में और अप्रूवल में क्लाइंट से। तो ये लिया और उसके बाद ह्यू लिया, ह्यू सैचुरेशन, हल्का सा सैचुरेशन बढ़ा देना कुछ इस तरह। तो क्या वो एकदम परफेक्टली बैठ जाएगा। इसको मैं भी क्लोज करता हूँ, ये आप देख लीजिए एकदम परफेक्टली बैठेगा, मीन्स कॉन्ट्रास्ट में बैठ गया। तो आई होप आपको ये कॉन्ट्रास्ट वाला ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अभी ये इसमें आपको अच्छा लगा प्लीज़ तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, मेरे यूट्यूब चैनल को आगे बढ़ाइए। Thank you so much.